Hello everyone, welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. तो फ्रेंड्स, हाथ में ये जो मेरे बास्केट है और इसमें खूब सारे कलरफुल फ्लावर रखे हुए हैं। दरअसल आज हम ऐसा ही एक केक बनाने वाले हैं और जब से मैंने पार्ले जी की फ्रॉस्टिंग को basket nozzle लगा करके बनाना सिखाया ना, तब भी से मेरे बहुत सारे व्यूअर्स मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि मैम बिना basket nozzle के ये कैसे डिजाइन बनाए। तो आज उन सभी की रिक्वेस्ट को मैं पूरा भी करूंगी, बिना basket nozzle से आपको बास्केट बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मुझे बनाना है फ्रेंड्स आधा केजी का पाइनएप्पल फ्लेवर केक। तो उसके लिए मैं यहाँ पर अपने मार्केट का ही premix ले रही हूँ। मैंने यहाँ पर डेढ़ कप premix आज नहीं लिया है, एक कप और एक वन फोर्थ कप लिया है। वो इसलिए क्योंकि आज के केक में ना cream थोड़ी एक्स्ट्रा यूज होने वाली है, क्योंकि उस पर हम बास्केट डिजाइन बनाएंगे, अंदर flowers बनाएंगे, तो cream का मेजरमेंट ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए premix को थोड़ा सा मैंने कम रखा है। और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम बना लेंगे स्मूथ सा बैटर। और क्योंकि ये पाइनएप्पल फ्लेवर केक है फ्रेंड्स और मेरा हो गया एमल्शन खत्म, तो मैं फ्लेवर और कलर दोनों अलग-अलग करके डाल रही हूँ। और साथ में डाल रही हूँ मैं एक टेबल स्पून और साथ में थोड़ा सा और ऑयल। और अब इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। वैसे तो आधा केजी केक के लिए हमें डेढ़ कप premix लेना होता है, 180 ग्राम, बट यहाँ पर मैंने 160 ग्राम ही लिया है। और क्यों लिया है वो मैंने आपको बता ही दिया, क्योंकि cream आज इसमें ज़्यादा लगने वाली है। तो यहाँ पर बैटर हमारा बन गया है। beater से मिक्स करने के बाद आप स्पैचुला से भी कट एंड फोल्ड कीजिएगा, तभी आपका केक अच्छे से राइज होगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। अब रनिंग कंसिस्टेंसी में आपको बैटर रखना है। बहुत सारे लोग बोलते हैं हमारे केक में से क्रम्स निकलते हैं, केक फूलता नहीं है, तो ध्यान रखिएगा बैटर की कंसिस्टेंसी परफेक्ट होना जरूरी है। अब यहाँ पर मैंने छह इंची का ये बर्तन लिया है और इसके अंदर ना मैं ऑडी के जो इको बेक सर्कल्स आते हैं ना, उन पेपर को सेट करूंगी। इसमें डिफरेंट साइजेस के सर्कल आते हैं, छः के आता है, चार का भी आता है, आठ का आता है। जिस भी साइज का आप बना रहे हो उस हिसाब से सर्कल ले लें। इससे क्या होता है कि कट करना नहीं पड़ता अगर आप फटाफट से कोई इमरजेंसी में काम कर रहे हैं और कुछ भी लगाने की इसमें जरूरत नहीं है, केक आराम से डीमोल्ड भी हो जाएगा। इजी टू यूज है, इको फ्रेंडली भी है। तो तैयार सारा बैटर हमने इसमें डाल दिया, अच्छे से कर लेंगे इसे टैप। और आज फ्रेंड्स मैं इसे बेक करूंगी अपने Agaro के Airfryer में। तो बेक करने से पहले इसको प्रीहीट करेंगे, तो इसमें प्रीहीट का ऑप्शन पहले से ही सेट होता है, पाँच मिनट के लिए हो जाता है इसमें। और अब इसे खोल करके इसकी मिडिल वाली जो जाली वाली रैक होती है ना, उस पर मैं ये केक का बर्तन रख करके लगभग 170 डिग्री पर 25 मिनट्स के इसे बेक करूंगी। तो ये आराम से फ्रेंड्स इसमें बेक कर देता है। आप चाहें अगर इसे परचेज करना तो कर सकते हैं। इसमें baking के साथ साथ और भी ऑयल फ्री रेसिपीज आप बना सकते हैं। तो अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो इसका online purchase link description box में मैंने ऐड कर दिया है। और यहाँ पर 25 मिनट्स के अंदर हमारा ये देखिए केक स्पॉन्ज रेडी है। अब इसे कर लेंगे ठंडा और फिर इसको डिमोल्ड करके हम इसकी लेयर्स को कट करेंगे। तो फ्रेंड्स वैसे तो मैं यूट्यूब पर सारी जानकारी आपको देती रहती हूँ videos के थ्रू केक मेकिंग की, लेकिन मेरी ऑनलाइन क्लासेस भी चलती रहती हैं बेसिक की, डिज़ाइनर की। तो अगर आप में से कोई मुझसे ऑनलाइन सीखना चाहता हो डिटेल में सारी जानकारी के साथ, जो कि हम यूट्यूब पर नहीं दे पाते लिमिटेड टाइम की वजह से, तो आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर मुझे कॉन्टैक्ट करके मेरी क्लासेस की जानकारी ले सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स बहुत सारे व्यूअर्स मेरे पूछते रहते हैं कि मैम ये बताइए कि कितने केजी केक के लिए हमें कितनी cream लेनी है। तो उसका वैसे तो मैंने एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, बट आपके लिए छोटी सी एक जानकारी दे दूँ। आधा केजी केक के लिए हमें 250 ml cream चाहिए होती है, वहीं एक केजी के लिए 500 ml।
बट ये डिपेंड करता है आपकी केक की decoration किस हिसाब की है। अगर आपको पता है कि केक में क्रीम ज़्यादा लगने वाली है तो आप premix की क्वांटिटी को थोड़ा सा कम कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पर है आधा केजी का केक, वैसे हमें चाहिए 250 फिफ्टी cream, but क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा क्रीम लगने वाली है तो मैंने 300 ml cream को विप किया है अपने stand mixer में और परफेक्टली वो विप हो गई है और केक की लेयर भी हमने परफेक्टली कट कर ली है। चलिए अब इसकी आइसिंग करते हैं। तो यहाँ पर केक की लेयर से ना मैंने हल्का सा बड़ा बोर्ड लिया है। आप डायरेक्ट turntable पर बना करके फिर शिफ्ट भी कर सकते हैं बोर्ड पर और ऐसे भी कर सकते हैं जैसे भी आपको ठीक लगे। तो यहाँ पर ना चीनी और पानी के मिक्सचर से आप इस लेयर को मॉइस्ट जरूर कर लीजिएगा या फिर पाइनएप्पल क्रश में थोड़ा पानी डाल करके कर लीजिएगा, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, केक सॉफ्ट लगेगा। अब इसके ऊपर मैंने एक इवनली क्रीम स्प्रेड कर ली और क्रीम थोड़ी कमी लगाई है क्योंकि ऊपर decoration में ज़्यादा लगने वाली है, तो यहाँ पर थोड़ी सी हम लिमिटेड ही लगाएंगे। और यहाँ पर मैंने डाल दिया है पाइनएप्पल का क्रश। आप चाहें तो पाइनएप्पल की फिलिंग भी साथ में डाल सकते हैं, मेरी खत्म हो गई है तो मैं यहाँ पर सिर्फ क्रश डाल रही हूँ। अब सेकेंड लेयर रख देंगे और आप देख रहे हैं फ्रेंड्स हमारे स्पॉन्ज का कलर कितना प्यारा येलो आया है, वो इसलिए क्योंकि मैंने एसेंस के साथ ना एक ड्रॉप येलो जेल कलर का भी डाल दिया था। पाइनएप्पल फ्लेवर केक में स्पॉन्ज थोड़ा सा येलो हो तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पर एक एक करके तीनों केक की लेयरिंग मैंने कर ली और आज ध्यान से ना भूल गई, जो केक की टॉप लेयर होती है ना उसको मैंने कहीं मिडल में सेट कर दिया, तो कोई बात नहीं, इसको भी मैनेज कर लेंगे। बट अगर आप बिगिनर हैं ना तो केक की जो बॉटम वाली लेयर है उसको ऊपर ही प्लेस करें, उससे केक की फिनिशिंग करने में आसानी होती है। मेरा तो आज ये basket वाला design है तो मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो अभी हम केक की केवल क्रम कोटिंग कर रहे हैं फ्रेंड्स, क्योंकि इसके ऊपर फाइनल आइसिंग करने की ज़रूरत ही नहीं है। हमारी basket वाला जो design आएगा ना उससे सब कुछ हाइड हो जाएगा। तो अभी केक को मैं रख देती हूँ थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए फ्रिज में। और यहाँ पर थोड़ी क्रीम मैंने एक बाउल में निकाली और उसमें ना मैंने चॉकलेट कलर डाला है और इससे मुझे मिल जाएगा एक ब्राउन शेड। आप चाहें तो चॉकलेट गनाश भी ऐड कर सकते हैं या फिर कोको पाउडर से भी ये शेड बना सकते हैं, बट मैंने तो कलर ही डाल दिया है। और ये देखिए कितना बढ़िया ब्राउन शेड आ गया है। अब इसको ना फ्रेंड्स हम पाइपिंग बैग में भर लेंगे और उसका एक छोटा सा छेद कट करेंगे। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कैसे। पहले सारी क्रीम को भर लेते हैं और ये अंदाजे से ही मैंने क्रीम बनाई है। कोशिश कीजिएगा आपका एक ही बारी में काम हो जाए, क्योंकि जब दोबारा बनाते हैं ना तो शेड थोड़ा गड़बड़ा जाता है और इस तरीके के केक में अगर शेड गड़बड़ हो गई तो ठीक नहीं रहेगा। अब यहाँ पर ना फ्रेंड्स मैं ट्रायल कर रही हूँ कि मेरी कितनी लाइन मोटी इससे बन रही है। तो मैंने ये देखिए दो लाइन इसमें बनाई है, फिर इसके ऊपर दो लाइन पास में इस तरीके से बनाई है, थोड़े गैप में फिर से दो लाइन बनाई है, ऐसे ही फिर से बनाई है, जैसे हम basket nozzle से काम करते हैं। और अब इसके पास में फिर से दो लाइन बनाएंगे। बट क्योंकि फ्रेंड्स रोजाना आपको सिखाते सिखाते मैं भी बहुत कुछ नया ट्राई करती हूँ, तो यहाँ पर बनाने के बाद ना मुझे अंदाज हुआ कि मुझे तीन लाइन नहीं बल्कि चार लाइन बनानी चाहिए थी डबल वाली, सो that gap बिल्कुल ना दिखे। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, स्क्रैपर से ही सारी क्रीम को स्मज कर दिया, क्योंकि मुझे अब अंदाजा हो गया कि मुझे design कैसे बनानी है। और कोई बात नहीं, नीचे बेस में ब्राउन भी हो जाता है तो अच्छा ही है, हमारा केक का पार्ट नहीं दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए दो लाइन मैंने फिर से बनाई, उसके ऊपर मैंने दो लाइन बनाई, फिर से गैप दे करके दो लाइन बनाई और इस बार मैं चार ऐसी डबल लाइंस बनाऊंगी जिससे कि गैप थोड़ा कम रहेगा। अब इसके बिल्कुल पास में ही फिर से एक स्ट्रेट लाइन बना देंगे, उसी के पास में एक और स्ट्रेट लाइन बना देंगे। हम दो दो के जोड़े में काम करेंगे और जहां पर हमने गैप छोड़ा था ना वहां से इस तरीके से लाइंस इसके ऊपर बना देंगे तो हमारा बास्केट वाला डिज़ाइन कुछ इस तरीके से बन जाएगा। ये देखिए, अब यही पैटर्न को फॉलो करते करते हम पूरे केक में सर्कल में राउंड बनाएँगे। हाँ, इसमें आपकी कमर की बैंड बन जाएगी, जैसे मेरी बजी है, मैं लगातार इसे बनाती रही झुक करके, क्योंकि मुझे वीडियो भी शूट करना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिना basket nozzle के ही ना हमारी बहुत प्यारी सी वीविंग वाला डिज़ाइन, जो बास्केट वाला डिज़ाइन होता है ना, वो बन जाएगा। तो जो लोग बोल रहे थे कि मेरे पास nozzle नहीं है मैम, मैं कैसे बनाऊं, आज ही आप इस वीडियो को देख करके जरूर ट्राई करना, आपकी सारी परेशानी दूर हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जिस पोस्चर में मैं बना रही हूँ ना ये वीडियो, आप देख सकते हैं पाँच सात मिनट में कंटिन्यूस ऐसे ही रही थी, तब जाके ये पूरा रोटेट करके मैं डिज़ाइन बना पाई। अब फ्रेंड्स, बास्केट है तो उसकी थोड़ी सी हम लुक वैसे ही देंगे। तो ऊपर की तरफ ना मैं इस तरीके से सर्कल बना करके ना यहाँ पर भी डबल लाइन बना दूंगी, जिससे कि बास्केट का ना किनारा बन जाएगा। तो ये मैंने पहले एक लाइन बनाई और ये दूसरी लाइन बनाई, और इससे जो हमारी एजेस है ना रफ सी, वो भी कवर हो जाएंगी। और अब इसके ऊपर हम इस तरीके से छोटी-छोटी लाइंस बना करके इसको ढक देंगे। तो नीचे जो लाइन बनाई है ना उससे एक उभार मिल जाएगा और हमारी बास्केट एकदम बास्केट जैसी लगने लग जाएगी, कुछ इस तरीके से। ये देखिए, अब फ्रेंड्स इसके ऊपर मैं एक नया चमत्कार करने वाली हूँ, मतलब चमत्कार नहीं, इसको एक अच्छी लुक देने वाली हूँ। मैंने क्या किया है, अपने पंप के जो बॉक्स है ना उसमें गोल्डन लस्टर डस्ट भर दिया है और उसको मैं कर रही हूँ स्प्रे। तो उससे क्या है, ब्राउन के ऊपर जब गोल्डन जाता है ना तो एकदम कॉपरिश गोल्डन लुक आ जाती है और जो हमारी बास्केट है ना वो एकदम सुनहरी लगने लगेगी, कुछ इस तरीके से। तो भाई मुझे तो ये पैटर्न बहुत अच्छा लगा, आपको कैसा लगा बताना जरूर। और आप ब्राउन भी छोड़ सकते हैं, बट ऐसे बनाएंगे ना तो कुछ ज़्यादा ही खास लगेगा। और अब यहाँ पर मैंने बची हुई cream में रेड कलर डाला है, लगाया है एन वन nozzle. और इसके ऊपर ना फ्रेंड्स बास्केट के ऊपर आप flowers बनाइएगा खूब सारे भर करके, चाहे तो रोज फ्लावर बना सकते हैं फ्लावर नेल के ऊपर बना करके, या जैसे भी आपको अच्छे लगते हैं फ्लावर, बट मैं यहाँ ईजी सबसे आपको मेथड बता देती हूँ। मैंने एन वन nozzle लिया है और बस मैं रोजेट बना रही हूँ और पूरे केक के ऊपर ना हम इसी तरीके से बना देंगे। तो रोजेट कैसे बनाना है वो मैंने आपको बता ही दिया है, बस आपको इस तरीके से ई बनाना है उल्टा। ये देखिए, तो पूरा नहीं बनाऊंगी क्योंकि हम कुछ और कलर के flowers भी बनाएंगे, तो एक बेसिक सा पैटर्न बनाकर इसे भर देंगे। मेरी cream भी खत्म हो गई है और मैं और नहीं बनाऊंगी इस कलर की, क्योंकि व्हाइट और येलो का कॉम्बिनेशन भी हम इसमें देंगे। तो कुछ ऐसे हमारा बास्केट जो है ऊपर से भर गया है। अब इसमें कुछ और कलरफुल फ्लावर भी बनाएंगे, आप एक कलर का भी बना सकते हैं, बट बास्केट है फूलों वाली तो उसमें रंग बिरंगे फूल होंगे तो अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर ना मैंने व्हाइट कलर की cream ली है सिंपली, और नूर का इलेवन nozzle लिया है छोटे रोज पेटल वाला, और इस तरीके से बेस बना करके ना मैंने ये वाला फ्लावर बनाया है, जो सबसे इजी है, हर कोई बना सकता है। और बस सीजर की मदद से इसे उठा करके ना जहाँ आपको लग रहा है कि केक दिख रहा है, नीचे गैप है, वहां पर इसे प्लेस कर दीजिएगा। तो ऐसे ही एक और फ्लावर बना लेंगे। और यहाँ पर ना अभी मैं इसके ऊपर फूड स्प्रे येलो वाला करके ना कुछ येलो flowers भी बना दूंगी। वैसे आप डिफरेंट शेड्स की कलर की cream बना करके भी ये काम कर सकते हैं, बट इतना सारा कलर देंगे तो ठीक नहीं लगेगा, ऐसे जब हमारा काम आसानी से हो सकता है। तो यहाँ दूसरा फ्लावर भी मैंने बना दिया है। अब मैं येलो फ्लावर बनाऊंगी, तो सेम यही पैटर्न करेंगे। ये देखिए, और इस तरीके के फ्लावर बनाना बहुत आसान होता है फ्रेंड्स, आप दो से तीन प्रैक्टिस में ही इसे बना लेंगे। और यहाँ पर मैं येलो वाला फ़ूड स्प्रे कर रही हूँ, ये देखिए। इसको भी सीजर की मदद से रख देंगे। और अभी फ्रेंड्स जब ग्रीन पत्ते आ जाएँगे ना, तब आप देखिएगा इसकी फाइनल लुक। और इसके ऊपर मैं हैंडल भी बनाऊँगी चॉकलेट का, तो वो भी देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, तभी आप इसकी सारी बारीक जानकारी जान पाएँगे। और जब भी कभी बास्केट वाली ये केक बनानी हो ना, तब आपको कुछ और सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप फटाफट से बना पाएँगे। तो हर बार कस्टमर को कुछ नया देने की ट्राई करते रहिए, क्योंकि जब आप देंगे ना तो वो चार जगह आपको बताएगा, आपका काम बताएगा कि भाई सिंपल केक मांगा था और कितने अच्छे से कम बजट में बना कर दिया। तो इससे आपकी पब्लिसिटी भी होगी और आपके पास ऑर्डर भी आएँगे। तो हमें तो वो सारे काम करने हैं ना फ्रेंड, जिससे हमारा काम बढ़े। तो यहाँ पर देखिए मैंने व्हाइट और येलो खूब सारे flowers बना दिए हैं। अब जितनी भी cream बची थी ना, उसमें मैंने ग्रीन जेल कलर डाल करके ना वी वाला nozzle लगाया है। आप पाइपिंग बैग में कट दे करके भी पत्ते बना सकते हैं। और यहाँ पर जितने भी गैप्स हैं ना, वहाँ पर हम ये पत्ते बना देंगे। और फूलों के ऊपर जब हरे पत्ते आ जाते हैं ना, तो फ्रेंड्स पूरा मतलब नेचर आ जाता है, मतलब फूल भी पत्ते भी। ये कॉम्बिनेशन इतना प्यारा कुदरत ने बनाया है कि इसमें अगर हम पत्ते ना बनाएं तो अच्छे नहीं लगेंगे। और वैसे कुछ लोग बोलते हैं कि मैम हरे पत्ते मत बनाया करो, तो देखिए जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ मुझे बनाना पड़ता है और टोटली आपकी चॉइस है, आपको नहीं बनाने तो आप स्किप कर सकते हैं। अब देखिए flower basket एकदम भरी हुई है, तो कुछ पत्ते तो नीचे भी गिरेंगे ना, तो बास्केट के अंदर से ही देखिए मैंने कुछ कुछ पत्ते ऐसे निकालते हुए बना दिए हैं, तो काफ़ी अच्छा एक ओरिजिनल इफेक्ट आएगा। आप ट्राई करके देखना, बास्केट की साइड से भी ऐसे निकाल करके ऐसा लगेगा जैसे पूरी बास्केट पत्ते और फूलों से भरी हुई है। तो यहाँ पर थोड़ी cream मेरे हाथ में है, तो मैं और कुछ पत्ते बनाने की सोच रही हूँ, हालांकि ज़्यादा हरा कर दूंगी। मेरी ना ये कमी है फ्रेंड्स, हाथ में जो होता है ना बस मैं लगाती चली जाती हूँ और फिर भूल जाती हूँ कि मुझे अब यहाँ पर रोक देना है। तो खैर यहाँ पर मैंने सारा काम कर लिया, फूलों को भी थोड़ा चमका देते हैं भाई, बास्केट तो चमक गई। अब मैं सिल्वर लस्टर डस्ट से ऊपर स्प्रे कर रही हूँ ताकि मेरे सारे flowers चमक जाएं। और इनको थोड़ा सा और अच्छा इफेक्ट देने के लिए ना मेरे पास छोटे छोटे पर्ल वाले स्प्रिंकल हैं, तो वो भी मैंने देखिए रोजेट्स पर डाल दिए हैं, तो काफ़ी सुंदर इफेक्ट आ रहा है, आप देख सकते हैं। मतलब मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा लग ही नहीं रहा कि ये केक, ऐसा लग रहा है कोई फूलों की टोकरी रखी हुई है। तो यहाँ पर देखिए सारी decoration हमने कर दी है। अब फ्रेंड्स इसके ऊपर बनाएंगे हैंडल। आप ऐसे भी दे सकते हैं, बट हैंडल के बाद इसकी लुक गजब की आएगी। तो अभी ना स्केल से मैंने नाप लिया है एक एंड से दूसरा एंड, तो वो लगभग छः इंची का आया है, क्योंकि हमारा बर्तन भी छः इंची का था। तो यहाँ पर केवल आपको 50 ग्राम चॉकलेट लेनी है फ्रेंड्स, तो ये भी आपकी बच जाएगी, घबराइए नहीं, केवल 25 से 30 ग्राम चॉकलेट में काम हो जाएगा। तो यहाँ पर एक छोटे से बाउल में मैंने चॉकलेट के छोटे छोटे पीसेस कट कर लिए हैं और अब इसको मैं मेल्ट करूंगी माइक्रोवेव में। आप चाहें तो डबल बॉयलर की प्रोसेस से भी इसे मेल्ट कर सकते हैं, बट इसे बहुत पतली मेल्ट मत कीजिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो हैंडल आपका अच्छा नहीं बनेगा। थोड़ा थिक ही रखिएगा जैसे मैंने रखी है, और बस इसको एक पाइपिंग बैग में भर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक की शीट रखी है और स्केल भी रख लिया है, क्योंकि हमें छः इंची के सर्कल वाला ही बनाना है। तो यहाँ पर ना हम सेमी सर्कल मतलब आधा राउंड बनाएंगे, जो कि हमारा हैंडल का लुक दे देगा। तो यहाँ पर एक मैंने ऊपर ड्रॉप बना लगा लिया कि मुझे इतने ऊपर तक आना है हाइट में, और फिर हम इसे इस तरीके से निकालते हुए छः इंची तक आएँगे और इसको थोड़ा सा डबल ट्रिपल कर देंगे ताकि ये थोड़ा मोटा हो जाए और हमें उठाने में आसानी हो, साथ में ये टूटे भी ना। तो एक बार मैंने घुमाने के बाद देखिए दो तीन बार घुमाया है और ये अच्छा खासा मोटा हो गया है। अब इसे ऐसे ही आप छोड़ दीजिए, बट आजकल गर्मी बहुत है तो इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे ना तो ये सेट हो जाएगा। और हाँ, चॉकलेट लगाने के बाद ना स्केल को हटा दीजिएगा, अदरवाइज चॉकलेट के साथ ये स्केल भी चिपक जाएगा। तो ये देखिए मैंने बढ़िया से कर दिया है मोटा, स्केल को मैंने हटा दिया है, एंड को थोड़ा सा और इस तरीके से सेट कर देंगे कि हमें आसानी हो उठाने में। और अभी मैं इसको पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। और पाँच मिनट के बाद फ्रेंड्स ये अच्छे से सेट हो जाएगा तो खुद ब खुद ही शीट से देखिए बाहर आ जाएगा। और आपने अच्छी खासी अगर चॉकलेट की लेयर मोटी लगाई होगी ना तो कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। तो एक तरह से हमने सी बनाना है चॉकलेट का, ये देखिए। अब इस तरीके से चॉकलेट के हैंडल को लगाएँगे तो अच्छा नहीं लगेगा, जब हमारी टोकरी ही इतनी सुनहरी है तो इसके ऊपर भी मैं गोल्डन लस्टर डस्ट का स्प्रे कर रही हूँ और ये एकदम चमकने लगेगी। अभी देखिएगा आप। आप चाहें ना तो फ्रेंड्स इसके ऊपर fondant के कुछ flowers भी बनाकर लगा सकते हैं, बट केक को ओवरवेट नहीं करना मुझे, तो मैं सिंपल ये हैंडल लगाऊँगी। ये देखिए कितना प्यारा हैंडल लग रहा है। और जस्ट इसको केक के इस तरीके से बीच में हम सेट कर देंगे। तो मेजरमेंट लेकर के अगर आप बनाएँगे ना तो आपका हैंडल एकदम अच्छे से बनेगा। छह इंची का केक था तो मैंने लगभग उतने ही नाप का बनाया और ये देखिए जस्ट इंसर्ट किया है। और जहाँ पर इंसर्ट किया ना वहाँ थोड़ा सा केक दिखने लग गया था, मतलब फूल खराब हो गया था, तो मैंने पत्ते वहाँ बना दिए हैं सो दैट वो कवर हो जाए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमारी फूलों की टोकरी वाला ये बास्केट वाला केक रेडी है, वो भी बिना basket nozzle के। तो फ्रेंड्स मेरी तो हमेशा ये कोशिश रहती है कि अपने व्यूअर्स को हर तरीके से सेटिस्फाई करूँ, उनको जो प्रॉब्लम आ रही है उनके सोल्यूशन मैं अपने वीडियो के थ्रू दूँ, बट कभी-कभी कमेंट्स के आंसर नहीं दे पाती तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगी। वैसे मैं पढ़ती सभी हूँ और पूरी कोशिश करती हूँ उनके आंसर करने की। तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है, यूजफुल लगी है तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसे पैक करने के लिए ना फ्रेंड्स आप चाहें तो टॉल बॉक्स यूज कर सकते हैं, नहीं तो हैंडल को निकाल करके कस्टमर को दे सकते हैं कि आप इसे घर पर लगा लीजिएगा, बट हाँ उनके साथ एक पिक्चर जरूर शेयर कर दीजिएगा। बट मैं इसे ऐसे ही दे रही हूँ क्योंकि मुझे पास में इसे देना है। तो फ्रेंड्स लग रहा है ना हमारा केक एकदम फ्लावर की बास्केट वाला, अभी इसे जरूर ट्राई कीजिएगा और हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में फिर से कुछ नया सीखने के लिए। So bye bye, take care, keep trying and keep baking.